हेलो बच्चा, welcome to our channel royal classes. आज हम बात करने वाले हैं हमारे क्लास नाइन्थ के Tissue वाले चैप्टर के बारे में, और उसमें भी हम लोग डिस्कस कर रहे थे about the animal tissue. Animal tissue के भी फर्दर सब पार्ट्स पढ़े थे और आज हम पढ़ने वाले हैं उसी का एक further sub part, that is muscle tissue. बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं Muscle Tissue, क्योंकि हम लोग जो हमारा हाथ हिला रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, वो ड्यू टू मसल्स कर रहे हैं। तो मसल्स को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो अभी क्या बोला सबसे पहले चीज़ कि ये Muscle Tissue, मस्कुलर Tissue होते कैसे हैं। तो सबसे पहली बात भाई, मसल्स है तो भाई लंबे लंबे होंगे, तभी इधर से उधर जो है वो मसल्स हमारे पास चली जाती है। It means muscle tissue जो है एलोगनेटेड होते हैं, ठीक है। First one is muscle tissue elongated है and this are proteins are held. इस Muscle Tissue के अंदर हमारे पास प्रोटीन होते हैं which help us to contract and relax. हमारा हाथ को हिलाना है, कॉन्ट्रैक्ट करना है, रिलैक्स करना है, ये सब का सब कंट्रोल हम किस वजह से कर पाते हैं? Due to proteins. हम प्रोटीन्स खाते हैं और प्रोटीन खाने की वजह से हम लोग कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर सकते हैं। दैट्स वाई हम इस Tissue को भी बोलने लग जाते हैं contractile tissue. Contract and relax करने में हेल्प कर रहा है, so it is a contractile tissue. Okay, तो फर्स्ट जो हमने नेम पढ़ा that is muscular tissue. Muscular tissue basically बहुत लंबे होंगे, इसके अंदर प्रोटीन होगा जो रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करने में आपकी हेल्प करते हैं। That's why they are known as contractile tissue. Then उसके बाद आता है, इसके तीन मेन पार्ट होते हैं। First one is striated, unstriated and the cardiac. नाम तो सबको याद हो गए हैं। अब हम पढ़ते हैं ये होते क्या है। सबसे पहली बात आई स्ट्रेटेड। तो स्ट्रेटेड मसल हमारे पास क्या है, these, uh, the movement is under the control of an organism. Organism के कंट्रोल में जो काम होते हैं, लाइक वॉलंटरी एक्शंस जो होते हैं, वो सब के सब किसकी वजह से होते हैं? ड्यू टू स्ट्रेटेड मसल्स। ठीक है भाई, कोई काम हम कर रहे हैं तो उस पर कंट्रोल किसका है? अगर हमारा है तो वो मोशन किसकी वजह से होते हैं? स्ट्रेटेड Tissue की वजह से। ये बहुत लंबे होंगे, सिलेंड्रिकल होते हैं, इस तरह से नैरो होते हैं, बिल्कुल ऐसे पाइप लाइक, बिल्कुल कहते हैं ना पाइप सी होती है ऐसे, ठीक है। अनब्रांच्ड होते हैं, कोई ब्रांचिंग नहीं होती है इसमें, बेसिकली नॉन टैपरिंग एंड होते हैं, ठीक है, बिल्कुल टैप नहीं करते हैं वो। फिर बात होती है ये होते क्या है, कहाँ पर है स्ट्रेटेड मसल। तो स्ट्रेटेड मसल बेसिकली हमारे कहाँ पर होते हैं? टंग के अंदर, oesophagus that is food pipe के अंदर, फूड पाइप होती है ना, वो भी ऐसी पाइप ही है, ये भी पाइप ही है, तो स्ट्रेटेड मसल इसके अंदर हो गए। डायफ्राम, डायफ्राम क्या होता है हमारे पास, जो हमारा स्टमक है या लंग्स है, उनके साथ एक बिल्कुल मस्कुलर सा पैच होता है जो breath in and breath out करते टाइम इन अपवर्ड और आउटवर्ड जाता है, है ना। तो उसको हम क्या बोल देते हैं? डायफ्राम। तो और आई के अंदर, इन सब के अंदर हमारा कौन सा मसल होता है, कौन सा Tissue होता है? स्ट्रेटेड। फिर बात आती है इसका फंक्शन क्या है। पहला फंक्शन आया लोकोमोशन, मतलब जो भी हम चल रहे हैं, मूवमेंट हो रही है, ट्रैवल कैसे कर रहा है, सब मूवमेंट को क्या बोल देते हैं, मूवमेंट को कंट्रोल कौन करता है? Striated muscle. फिर आया ब्लिंकिंग ऑफ आईज, हमारे आई ब्लिंक कर रही है, क्यों कर रही है? Due to striated muscle. Inhalation and exhalation, भाई डायफ्राम में है तो डायफ्राम का काम ही यही है। फिर बात आया movement of the body, body की मूवमेंट के लिए भी हमें कौन जरूरी है? हमारा striated muscle. Next one is unstriated. Unstriated क्या होता है? लॉन्ग होगा, स्पिंडल शेप्ड होगा, इसको क्या बोल देते हैं? Spindle shape. Location centre of each cell, her cell के सेंटर में हमारे पास क्या होती है? अनस्ट्रेटेड। ब्लड की वेसल्स के अंदर, आयरिस के अंदर, सिलेरी मसल्स के अंदर। सिलेरी मसल्स कहाँ पर होती है? आई के अंदर। आयरिस कहाँ होता है? आई के अंदर। और ब्लड वेसल्स, ब्लड की जो पाइप्स होती है उन सब के अंदर भी कौन सा होता है? अनस्ट्रेटेड मसल। अब बोला ये करता क्या है? फूड की मूवमेंट, क्योंकि ब्लड क्या करता है? ब्लड जो है वो फूड लेता है, सिंपलेस्ट फूड, और सारी बॉडी को देकर आता है। तो भाई मूवमेंट ऑफ फूड किसकी वजह से हो गई? अनस्ट्रेटेड, क्योंकि अनस्ट्रेटेड कहाँ पर होती है? ब्लड वेसल के अंदर। फिर बोला यूरिन का रिमूव, वही ब्लड वेसल से हो जाएगा। फोकसिंग ऑफ ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हमें देखना है तो हमें आयरिस की हेल्प लेनी पड़ती है, और आयरिस के अंदर कौन सा मसल होता है? अनस्ट्रेटेड मस्कुलर Tissue होता है। Next one is cardiac muscle. Cardiac muscle हमारे पास क्या होती है? ब्रांच्ड होती है। फर्स्ट वन जो थी हमारे पास वो क्या थी? ब्रांच नहीं थी। ये जो है कार्डिक मसल वो ब्रांच्ड होती है, और कार्डिक का मेन मतलब हार्ट से होता है। कार्डिक का मेन मतलब हार्ट से होता है। तो बेसिकली यहाँ से हमें एक हिंट मिल गया, it is a branch fibre with joint to form network and also called involuntary tissue. उसको बोल रहे थे स्ट्रेटेड को वॉलेंट्री, और इसको हम क्या नाम दे देते हैं? Involuntary tissue. कहाँ पे होता है? On the walls of heart, heart की वॉल्स पे होता है। तो इसका मतलब ब्लड को पंप करना इन एंड आउट, ये कभी भी फटक नहीं होता, मतलब कभी भी थकती नहीं है ये मसल, क्योंकि अगर थक गई तो हमारा हार्ट ने काम करना रोक दिया, और हमारा हार्ट अगर काम करना रोक देगा तो हम मर जाएँगे। तो join together to form a network. तो ब्लड जो है उसको पंप करना और सारी चीजों को आपस में ज्वाइन करने का काम किसका होता है? Cardiac muscle. लाइक किसी को हार्ट में अगर थोड़ा सा भी पेन हो रहा है, कुछ होता है, तो उसको क्या कहते हैं? You have to go to cardiologist. Cardiologist के पास जाना है। तो कार्डियोलॉजिस्ट मतलब हार्ट का डॉक्टर। तो बेसिकली जो हार्ट की चीजें होती है उसको हम किससे डिनोट कर देते हैं? With the word cardiac.
ओके, तो ये हमारे पास था हमारा Muscle Tissue, जो कि बहुत इजी और बहुत सिंपलेस्ट वे में था। तो ऐसे ही और टिश्यूज को देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.